हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish Motohub में। आपकी Mahindra XUV300 नए अवतार के साथ साथ Full Power में आ चुकी है बिकॉज इसमें इंट्रोड्यूस किया गया है mStallion TGDI petrol engine, जिसमें आपको 130 bhp की पावर और 230 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलने वाला है। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, देन प्राइस के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके कलर ऑप्शन से। तो इसमें आपको white, aquamarine, red rage, Napoli black, desert silver and एक नया कलर ऐड किया गया है ब्लेजिंग ब्रॉन्ज। एंड इसमें आपको डुअल टोन कलर का भी ऑप्शन दिया जाएगा। एंड एक्सटीरियर में आप देख रहे हो काफी चेंजेस किए गए, रेड कलर के इंसर्ट्स ऐड कर दिए गए जो कि रेगुलर XUV300 से जो है थोड़ा सा डिफरेंट इसको बनाते हैं। अगर वेंट्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको W four, W six, W eight और W8 ऑप्शन वही आपको वेंट्स ऑफर किए जा रहे हैं। एंड अभी आप इसके W eight option turbo edition को देख रहे हैं। इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो अब आपको Mahindra XUV300 में तीन इंजन ऑप्शन दिए जाएंगे, 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल, 1.5 लीटर का टर्बो डीजल और अभी जो नया ऐड किया गया mStallion TGDI petrol engine, जिसमें आपको 130 bhp की पावर और 230 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलने वाला है। माइलेज की बात की जाए तो 17 किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज देखने को मिल जाएगी। वारंटी की बात की जाए तो तीन साल और अनलिमिटेड किलोमीटर की आपको वारंटी मिलने वाली। की की बात करें तो ऐसे कुछ आपको स्मार्ट की मिलेगी, लॉक अनलॉक के बटन, बूट खोलने के बटन, यहाँ पे आपको फ्लिप की दी जा रही है एंड पीछे आपको महिंद्रा का new logo देखने को मिल जाता है। दोनों ही स्मार्ट की आपको ऑफर की जाएंगी। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर में और अंदर देखेंगे आपको क्या कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस किए गए हैं। अगर फ्रंट प्रोफाइल से बात की जाए तो काफ़ी अग्रेसिव से आपको लुक्स मिलने वाले हैं। यहाँ पे आपको महिंद्रा का new logo जो कि इसके फ्रंट के लुक्स को और भी चार चांद लगा रहा है। ग्रिल की बात की जाए तो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको मिलने वाली है एंड रेड कलर के इंसर्ट्स यहाँ पे ऐड कर दिए गए इसकी ग्रिल में, जो कि डिफरेंट बनाती है इसको रेगुलर वाली Mahindra XUV300 से। ये जो आप रेड कलर के इंसर्ट देख रहे हैं ये काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं सामने से देखने में। ग्रिल के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के हेडलैम्प की, तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं। हाई बीम के लिए आपको हेलोजन देखने को मिल जाएगा। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट भी आपको उसी में देखने को मिल जाती है एंड डीआरएस की प्लेसमेंट देखेंगे वो भी आपको मिलेगी। यहाँ पे आपको फॉग लैंप्स, नीचे आपको जो है फ्रंट पार्किंग सेंसर भी ऑफर किए जा रहे हैं। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, ट्रैफिक वगैरह में काफ़ी आसानी रहती है। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लें तो यहाँ पे आपको 180 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर किया गया है एंड ये रेड कलर के इंसर्ट्स आप देख रहे हैं, इसके नीचे वाले बम्पर में भी आपको देखने को मिलेंगे। सिल्वर फिनिश में आपको स्किड प्लेट दी गई है। ये तो हो गई ओवरऑल फ्रंट प्रोफाइल की बात। अगर ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप देखने को मिल जाएगा। अगर रूफ की बात की जाए तो ऊपर आपको सनरूफ, रूफ रेल्स और पीछे आपको पावर एंटीना दिया गया है एंड इसमें आपको डुअल टोन रूफ का भी ऑप्शन आता है, उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। फ्रंट के बाद अब चलते हैं साइड में और साइड प्रोफाइल से देखते हैं XUV300 को। तो यहाँ पे आपको 16 इंच के डायमंड कट अलॉय ऑफर किए जा रहे हैं महिंद्रा के new logo के साथ में। एंड जो सस्पेंशन का ट्रेवल है इतना कुछ आपको दिया जा रहा है। एमआरएफ का टायर, डायमंड का टायर, महिंद्रा का new logo. टायर सेक्शन की बात की जाए तो 205, 65, 8, 16 का पूरा टायर सेक्शन देखने को मिल जाता है। एंड क्लैडिंग भी दी गई है व्हील्स के ऊपर। एंड यहाँ पे देखेंगे आपको TGDI की जो है आपको बैजिंग देखने को मिल जाएगी।
अब बात करते हैं इसके ओ की, तो ऐसे कुछ आपको ब्लैक फिनिश में मिलने वाले हैं बॉडी कलर। टायर इंडिकेटर की प्लेसमेंट भी आपको इसी में देखने को मिल जाएगी। लॉक अनलॉक करने पे फोल्ड एंड अनफोल्ड हो जाते हैं एंड गाड़ी के अंदर बैठ के भी आराम से आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्ड कर सकते हैं। तो ऑटो फोल्डेबल ओ यहाँ पे दी जा रहे हैं। अब बात करते हैं इसके डायमेंशंस की, तो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम इसकी लेंथ है, अट्ठारह सौ इक्कीस एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ सत्ताईस एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। एंड प्रॉपर साइड प्रोफाइल भी देखिए, काफ़ी बढ़िया से लुक्स आपको मिलने वाले हैं। गाड़ी के व्हील बेस की बात की जाए तो 2600 mm का व्हील बेस यहाँ पे दिया गया है एंड डोर्स पे भी आपको क्लैडिंग दी गई है। यहाँ पे आपको body colour door handles, driver side आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिलेगा। यहाँ पे आपको बी पिलर ब्लैकआउट मिलने वाला है। रूफ की बात की जाए तो रूफ रेल्स, पावर एंटीना, आपको सनरूफ देखने को मिल जाएगी। ऐसा कुछ आपको फ्यूल फिलर कैप दिया गया। कैपेसिटी की बात कर लें तो बयालीस लीटर की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। चारों व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक ऑफर की जा रही है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। ऊपर आपको पावर एंटीना जो कि मैं आपको दिखा चुका हूँ, यहाँ पे आपको रूफ रेल्स, यहाँ पे आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प, यहाँ पे आपको डी फॉगर, वाइपर, सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको महिंद्रा का new logo, यहाँ पे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट दी गई है। यहाँ पे आपको ऐसे कुछ एलईडी टेलम्स ऑफर किए जा रहे हैं। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट और रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट भी आपको इसी में मिलेगी। XUV300 की यहाँ पे बैजिंग दी गई है। यहाँ पे आपको w8 की बैजिंग दी गई जो कि रेड कलर की फिनिश में आपको मिलने वाली है। अगर नीचे बम्पर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स, यहाँ पे आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर दिए गए। यहाँ पे आपको सिल्वर फिनिश में इसकी पेट देखने को मिल जाएगी। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं तो मैग्नेटिक बटन आपको मिलता है इसको ओपन करने के लिए। अगर स्पेस की बात की जाए तो इसमें आपको 259 लीटर का बूट स्पेस दिया जाता है। अगर नीचे की बात करें तो यहाँ पे मिलता है आपको स्पेयर व्हील टूल किट के साथ में। यहाँ पे आपको पार्सल ट्रे के लिए स्पेस दिया गया है। एंड ये इसके फ्रंट डैशबोर्ड का व्यू। यहाँ पे आपको तीन हेडरेस्ट मिलते हैं जिनको आप एडजस्ट कर पाएंगे। लेदर की सीट्स यहाँ पे मिलने वाली हैं। अब चलिए इसके टेल गेट को बंद करते हैं और चलते हैं रियर सीट्स पे और rear seating comfort, leg room, headroom पूरा बैठ के अच्छे से देखते हैं। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो यहाँ पे आपको फुल ब्लैक फिनिश में ही मिलने वाला है। यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश में डोर ओपनर, पाउंडर के कंट्रोल्स, पियानो ब्लैक फिनिश, यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर फिनिश, यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको स्पीकर की प्लेसमेंट दी गई है। रियर कैबिन की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको पूरा सीटिंग अरेंजमेंट मिलने वाला है। ऊपर आपको सनरूफ दी गई है। यहाँ पे आपको तीन हेडरेस्ट दिए गए जिनको आप एडजस्ट कर पाएंगे। सेंटर में भी आपको हेडरेस्ट मिल जाता है। पूरा लेग रूम आप देख सकते हैं। अंदर बैठने के बाद देखेंगे इतना कुछ आपको लेग रूम मिलता है। एंड आगे की जो सीट है मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट है, पूरा स्पेस आप देख सकते हैं। और पाँच फुट आठ इंच मेरी हाइट है। रियर एसी वेंट्स आपको नहीं मिलने वाले हैं। एंड अंदर के पूरा इंटीरियर देखेंगे, ऊपर आपको ग्रैब हैंडल, यहाँ पे आपको कोट हुक, यहाँ पे आपको तीन हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाएंगे। लेदर की सीट्स यहाँ पे दी जा रही हैं। यहाँ पे देखेंगे आपको आर्म रेस्ट, यहाँ पे आपको रियर सीट बेल्ट्स, यहाँ पे आपको एयरबैग की बैजिंग, इसमें आपको सिक्स एयरबैग मिलने वाले हैं। ऊपर आपको लाइट के कंट्रोल्स। फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो यहाँ पे आपको देखेंगे काफ़ी बढ़िया ब्लैक फिनिश में मिलने वाला है। सामने की तरफ आपको मिलता है सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम, स्टीयरिंग पे आपको सारे कंट्रोल्स दिए गए। एंड अभी देख रहे हैं इसके मैनुअल ट्रांसमिशन को। ऊपर आपको दी गई है सनरूफ। तो काफ़ी बढ़िया इसके कैबिन में लगता है आप जब इसके रियल लाइफ में बैठेंगे। अब चलते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे और सारे फीचर्स कवर करते हैं।
तो यहाँ पे आपको कीलेस एंट्री देखने को मिल जाएगी, रिक्वेस्ट सेंसर यहाँ पे दिया गया है। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो रियर की तरह आपको फ्रंट में भी फुल ब्लैक फिनिश में मिलेगा। यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश में डोर ओपनर, पाउंडर के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको ओ को एडजस्ट करने के और फोल्ड करने के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको स्पीकर की प्लेसमेंट, ट्विटर की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे देखेंगे आपको सॉफ्ट टच फिनिश, यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर लाइट। फ्रंट कैबिन की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको पूरा सीटिंग अरेंजमेंट मिलने वाला है। आगे के जो दो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाएंगे, लेदर की सीट्स। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड जो कि काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, पूरा डिजाइन आप देख सकते हैं। यहाँ से हाइट एडजस्ट करते हैं, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं अपनी सीट्स को। फ्यूल कैप खोलने का लीवर, यहाँ पे आपको manual A B C pedals, bonnet खोलने का लीवर, यहाँ पे आपको traction control, idle start stop button, front parking sensor के बटन, हेडलाइट लेवर, एसी के वेंट्स। अब चलिए अंदर बैठते हैं, अंदर से बैठ के सारे फीचर्स कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा नजर आने वाला है आपको फ्रंट डैशबोर्ड। यहाँ पे मिलता है आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, जिसको प्रेस करने के बाद ऐसा कुछ आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलने वाला है जो कि देखने में काफी खूबसूरत लगता है। इंफोटेनमेंट सिस्टम में आपको मिलता है ये महिंद्रा राइज का बैजिंग, जो कि देखने में काफी प्यारा लग रहा है। एंड इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है आपको लेफ्ट साइड मिलेगा आरपीएम मीटर, राइट साइड आपको दिया गया स्पीडोमीटर, बीच में आपको एमआईडी मिल जाती है। इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो काफी प्यारा लगता है। एंड एमआईडी का बटन आपको यहाँ पे दिया गया है जिसके थ्रू आप इसको कंट्रोल कर पाएंगे। Trip A, trip B, mileage range and tyre pressure monitoring system भी ऑफर किया जा रहा है। एंड इसमें आपको स्टीयरिंग पे भी मोड्स मिल जाते हैं, नॉर्मल, कंफर्ट एंड स्पोर्ट्स। ये तो हो गई क्लस्टर के बाद। स्टीयरिंग की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको फुल लेदर फिनिश के साथ मिलने वाला है। यहाँ पे आपको मल्टीमीडिया के सारे कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको महिंद्रा का new logo, यहाँ पे देखेंगे आपको क्रूज कंट्रोल के बटन्स दिए गए हैं, एयरबैग की बैजिंग आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको वाइपर के कंट्रोल्स, राइट साइड आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के सारे कंट्रोल्स दिए गए हैं। स्टीयरिंग के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पे आपको एसी के वेंट्स, यहाँ पे आपको सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया जा रहा है जिसमें आपको एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले मिलने वाला है, फोर स्पीकर्स एंड दो ट्विटर्स दिए गए हैं। एंड टच परफॉर्मेंस आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है, कार इन्फो वगैरह की बहुत सारी सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे देखेंगे आपको इनबिल्ट मैप वगैरह दिया गया है। इसका जो यूजर इंटरफेस वो भी काफ़ी अच्छा लगता है। रिवर्स पार्किंग कैमरा भी आपको मिलता है, उसको मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो ऐसा कुछ आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा मिलने वाला है। यहाँ पे आपको हैजालाइट का बटन, यहाँ पे आपको एमआईडी के कंट्रोल्स बगल में दिए गए हैं, स्टीयरिंग मोड्स, यहाँ पे आपको डुअल जोन एसी, यहाँ पे आपको USB port, USB charging port, aux का पोर्ट, यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग पोर्ट, ट्वेल्व का चार्जिंग पोर्ट, यहाँ पे आपको सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन दिया गया है। ये मैनुअल हैंड ब्रेक, यहाँ पे आपको दो कप होल्डर, यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट जिसके अंदर भी आपको अच्छी खासी स्पेस देखने को मिल जाएगी। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो उसमें भी आपको काफ़ी बढ़िया स्पेस मिलता है एंड ऊपर आपको कुछ स्पेस यहाँ पे दी गई है। तो ये था पूरा डैशबोर्ड इंटीरियर। ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलने वाला है वैनिटी मिरर, कवर और लाइट के साथ में। ड्राइवर साइड की बात की जाए तो इधर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे आपको माइक की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको लाइट के कंट्रोल्स दिए गए हैं, यहाँ पे आपको सनग्लास होल्डर, यहाँ पे देखेंगे आपको वन टच सनरूफ मिल जाती है, इसका बटन यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे आपको सनरूफ दी जा रही है, इंडियंस को काफ़ी पसंद आती है सनरूफ। अब चलिए इसको ऑफ कर देते हैं।
यहाँ पे आपको ऑटो डिमिंग IRVM दिया जा रहा है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड विजिबिलिटी देखेंगे वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है, बम्पर टू बम्पर आप इसको ड्राइव कर पाएंगे। अब चलिए इसको ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसमें आपको ABS with EBD, central locking, power door lock, child safety lock, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, electronic stability control, follow me headlamps, anti theft device, speed sensing, auto door lock, ISOFIX, child seat mount और इसमें आपको 6 एयरबैग दिए गए। अब बात करते हैं मेन चीज इसकी प्राइसिंग की। तो अभी देखना आप W eight option turbo sports variant को बारह लाख पचहत्तर हजार रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस है और चौदह लाख तिहत्तर हजार रुपये की आपको ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। वही आप इसको डुअल टोन में लेते हैं तो बारह लाख नब्बे हजार रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस है और चौदह लाख नब्बे हजार रुपये की आपको ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो ये थी Mahindra XUV300 turbo sports variant. कैसा लगा आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देगा। And special thanks to Narayan automobiles Hazratganj Lucknow, जिन्होंने मुझे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Mahindra cars, visit this room. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा, क्योंकि आपके लिए कार से रिलेटेड वीडियो में लाता रहता हूँ। तो मैं आशीष मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।